हाँ जी, very very good morning. Illustration three में अलाउंसेस, बिल्कुल अभी पहले इलिस्ट्रेशन टेन ही कर लेते हैं, उसके बाद एक और क्वेश्चन करेंगे। वॉइस क्लियर है? फटाफट बताइए, वॉइस क्लियर है तो पहले इलिस्ट्रेशन टेन का ही उठा लेते हैं जो कि था अलाउंसेस वाला। क्या इलिस्ट्रेशन टेन मैंने बोर्ड पे कराया था? नहीं कराया तो चलिए करा देते हैं, पूरा ही कर लेते हैं इलिस्ट्रेशन टेन, है ना। चलिए सवाल नंबर टेन है, इसके अंदर एक पार्ट आता है, उस पार्ट को हम समझेंगे जो कि था हमारा अलाउंसेस, और अलाउंसेस को क्या करना है उसके अकॉर्डिंग कर लेंगे हम। चलिए देखते हैं। तो हमारा पार्ट आता है अलाउंसेस। सर अलाउंसेस होता क्या है? सबसे पहले मैं बोलूं तो काइंड ऑफ डिस्काउंट ही होता है। डिस्काउंट और, और अलाउंसेस सेम थिंग है, बस डिस्काउंट अलाउंसेस लगभग लगभग सेम है। अब इसमें सवाल ये होता है कि जैसे मान लो मेरा ये एक मैंने स्टॉक अकाउंट बनाया, समझना बात को आप। अब स्टॉक अकाउंट में मैंने सेल्स एक व्यक्ति को किया, यहां पे मैंने लिखा ओपनिंग स्टॉक मान लेते हैं पचास हजार का, मैंने लिखा परचेज एक लाख का। तो सर मेरे पास कितने रुपए का सामान पड़ा हुआ है बताओ? टोटल डेढ़ लाख का है, ओपनिंग में पचास और एक का हमने करा तो टोटल कितने का हो गया हमारे पास? डेढ़ लाख। अगर हमारे पास टोटल डेढ़ लाख रुपए का है और मैं इधर सेल्स लिखना चाहता हूं, बाय सेल्स, बाय क्या लिखना चाहता हूं मैं? सेल्स। मैंने कहा कि मैं इसके ऊपर ना ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट मार्जिन रख के बेचूंगा, तो इसका मतलब मेरा जो सेल्स होना चाहिए डेढ़ लाख पे ट्वेंटी परसेंट कितना होगा हमारा, यानी डेढ़ लाख पे मुझे ट्वेंटी परसेंट मार्जिन रखना होगा, दैट इज आपका तीस हजार, और ये हमारा कितना होना चाहिए एक लाख अस्सी हजार। कितना होगा? एक अस्सी। ये सिनेरियो होना चाहिए। लेकिन एक जो कस्टमर था ना उसको मैंने बोला था कि एक अस्सी का होगा, लेकिन इसने जिद बहस करके मेरे से इसका प्राइस क्या करवा लिया, कम। कितना प्राइस करवा लिया इसने? मैंने फिर बहुत कैलकुलेशन किया, तो कई बार दुकानदार पता है इतना मजबूर हो जाते हैं, इस लेवल पे आ जाते हैं कि अपनी जेब से देके बोलते हैं चल ले जा यार तू। और उसके पीछे कई रीजंस हैं, पुराना स्टॉक निकालना हो तो कई बार हम लॉस में भी बेचने के लिए तैयार हो जाते हैं कस्टमर को, कंपटीशन इतना हाई होता है। तो हमने बोला भैया एक अस्सी से तो कम का नहीं पड़ेगा, लेकिन जो ये कस्टमर था बहुत जिद किया, बोला दस हजार और कम कर लो प्लीज, दस हजार कम कर लो। मैंने कहा ठीक है यार तू दस हजार और कम कर ले, बात खत्म कर। तेरे को कितने का दे दिया मैंने? एक सत्तर का दे दिया। यानी जो ये दस हजार है दैट इज कॉल्ड अलाउंसेस।
इसको क्या कॉल करेंगे हम? अलाउंसेस। ये जो दस हजार है क्या अलाउंसेस। अब मैं यहाँ पे एक अस्सी प्राइस नहीं लिख रहा, अब मैं जो यहाँ पे प्राइस लिख रहा हूँ ना वो लिख रहा हूँ कितना, कहीं ना कहीं ये हमारा एक्यूरेट तो दिखा नहीं रहा, कहीं ना कहीं ये हमारा एक्यूरेट तो नहीं दिखा रहा है, क्योंकि हमें तो एक अस्सी प्राइस कोट करना चाहिए था। सेलिंग प्राइस कितना था हमारा एक अस्सी, लेकिन मैंने कितना दिखाया है एक सत्तर। तो हम एक काम और करेंगे, इधर अलाउंसेस के नाम से दिखा देंगे दस हजार और इधर अलाउंसेस के नाम से दिखा देंगे हम दस हजार और। समझ में आ रही है बात? तो क्या हमारा क्रेडिट साइड जो एक अस्सी लिखना था वो बराबर पे आ गया? तो यानी जब कभी भी अलाउंसेस होगा तो एक तो स्टॉक अकाउंट में बाई साइड में आ जाएगा, और ये क्या है आपका नुकसान है एक तरीके से, ये क्या है आपका पूरा नुकसान ही तो हो गया, खर्चा है नुकसान है। तो इसको हम ले जाएँगे कहां पे सर, ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट में, और ये फुल जाएगा, इसमें कोई लोडिंग वोडिंग का चक्कर नहीं रहेगा, ये नॉर्मल लॉस के तरीके से ट्रीट करेंगे। कहां चले जाएगा दूसरा हमारा ब्रांच एडजस्टमेंट, जो कि करते थे ना, इसका लोडिंग इस साइड और इसका लोडिंग इस साइड। और डेटर अकाउंट के अंदर भी तो अलाउंसेस सर डिस्काउंट है तो डेटर में भी दिखाओ। तो डेटर में अगर मैं यहां पे एक अस्सी दिखाऊंगा तो मैं इधर अलाउंसेस दस हजार दिखाऊंगा। मैं अगर डेटर में मैं एक अस्सी इधर दिखा रहा हूं तो अलाउंसेस मैं दस हजार दिखाऊंगा, अगर मैं इधर ही एक सत्तर कर दूं तो ये मैं नहीं दिखाऊंगा, सिंपल सी बात है। तो अगर कहता है ना already adjust in selling price, मतलब जो डेटर में यहां आ रहा होगा पहले से माइनस करके होगा। एडजस्ट का मतलब क्या है, मैं बोलूंगा कि इस एक लाख सत्तर हजार में पहले से ही अलाउंसेस को एडजस्ट कर दिया गया है। इसका मतलब ऑलरेडी एडजस्ट का मतलब होता है कि पहले से क्या कर दिया गया है, माइनस। समझ रहे हो बात? तो इसका मतलब सर जब कभी भी अलाउंसेस आएगा तो दो जगह एंट्री चला जाएगा, अगर ऑलरेडी एडजस्टेड है तो। सर दो जगह कहां जाएगा, तो एक तो स्टॉक अकाउंट के अंदर चला जाएगा हमारा, दूसरा इसका सारा लोडिंग निकल जाएगा हमारा कहां पे, ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट के अंदर। डेटर वगैरह में कहीं भी इसका कोई रोल नहीं प्ले करने वाला। तो फटाफट से इस सवाल को हम कर ही लेते हैं पूरा, तो हमें समझ में भी आ जाएगा, थोड़ा बहुत आइडिया लग ही गया। ये कौन सा सिस्टम है ये भी देख लेते हैं, कौन सा सिस्टम है ये, ब्रांच एडजस्टमेंट बोला तो स्टॉक डेटर सिस्टम है हमारा, है ना। तो क्या बोला इसने, स्टॉक डेटर सिस्टम है, स्टॉक डेटर सिस्टम। एक बन गया स्टॉक अकाउंट, एक बन गया स्टॉक अकाउंट, एक बन गया स्टॉक अकाउंट।
इसके बाद एक बनेगा ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, एक बनाएंगे ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, और एक इस साइड बना लेंगे पी एंड एल और डेटर, व्हाट एवर नेम कॉल, ठीक है ना, बना लेंगे हम। चलिए देखिए, कहता है Agra head office supply goods its branch Alwar at a invoice price cost plus 50%। अगर कॉस्ट प्लस 50% है तो सेल्स पे होगा 33.33%, ठीक है। All cash receive by the branch remitted to Agra, branch expense paid by head office, सब कुछ ठीक चल रहा है। From the following particular related जो ईयर था हमारा, प्रिपेयर ब्रांच डेटर अकाउंट बनाना है, ब्रांच स्टॉक अकाउंट बनाना है, ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट बनाना है, और books of head office find out the gross profit और नेट प्रॉफिट, यानी वो भी बनाना है, नेट प्रॉफिट भी। आगे कहता है क्वेश्चन में ओपनिंग स्टॉक दे रखा है एट इनवॉइस प्राइस 66,000, तो यहां लिखा हमने to balance, to balance, to balance BD, कितने हैं सर, कितना है हमारा 66। इसके बाद ब्रांच का डेटर का ओपनिंग बैलेंस है, तो सर एक ब्रांच डेटर भी बना लिया जाए, बिल्कुल एक ब्रांच डेटर भी बना लेते हैं हम, एक ब्रांच डेटर भी बना लेंगे, इसको हटा लेते हैं। चलिए इसे ले जाते हैं उठा के, और ये बन गया ब्रांच डेटर, ठीक है, ब्रांच डेटर लिख दिया यहाँ, branch debtor. P and L last में बना लेंगे हम। तो ब्रांच डेटर में क्या कहता है, कितने का है सर, 22,000, तो यहां आ जाएगा to balance, to balance BD कितने सर, बाईस हजार। इसके बाद पेटी कैश एक्सपेंस का ओपनिंग बैलेंस है, तो पेटी कैश एक्सपेंस का हम यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस तो नहीं दिखाते। कौन से वाले में ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस आता है सारे एसेट्स का? डेटर सिस्टम में। इतने क्वेश्चन करने के बाद तो आइडिया लग ही गया होगा। तो इसमें से क्या निकालेंगे? कंज्यूम। तो हम लास्ट में माइनस प्लस करके कंज्यूम निकाल देंगे, स्टार लगा लिया। इसके बाद goods receive from H O at invoice price, goods receive आएगा तो टू गुड्स सेंट कितने का सर? टू गुड्स सेंट आ गया हमारा, गुड्स सेंट दो लाख चार हजार, दो लाख चार हजार। इसके बाद गुड्स रिसीव के बाद goods return to H O, return तो रिटर्न इधर आ जाएगा, by return, by return, return कितने का होगा सर? छह हजार का, रिटर्न छह हजार का। Credit sales eighty seven thousand rupees, sales return three thousand rupees, cash sales ये है तो हम नेट लेंगे, हम नेट ले लेंगे। क्रेडिट सेल्स एटी सेवन है तो सेल्स आ जाएगा क्रेडिट कितने दिखा रहा है ये? एटी सेवन माइनस थ्री थाउजेंड कर दो यहीं पे, एटी सेवन में से कितना माइनस कर दोगे आप? थ्री थाउजेंड माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा? एटी फोर थाउजेंड। इसके बाद कैश में कितने का बिका है? कैश में बिका है हमारा एक लाख छह हजार, एक लाख छह हजार, ठीक है ना, डायरेक्ट लिख लिया हमने। सेल्स रिटर्न यहां जरूर जाएगा, बाय सेल्स रिटर्न कितना जाएगा यहां सेल्स रिटर्न? थ्री थाउजेंड। और यहां पे जो आएगा credit sales, credit sales, credit sales कितना आएगा यहां पे? यहां पे क्रेडिट सेल्स आएगा एटी सेवन। अब देखिए आप ध्यान से देखोगे अलाउंसेस वाला, अगर मैं इधर यही लिखूं एटी फोर तो क्या मैं इधर सेल्स रिटर्न लिखूंगा? नहीं, तो सीधी सी बात है, बस समझने का है। Allowances to customer on the selling price already adjusted कितने का? बीस, दो हजार है ना, दो हजार। तो भैया अलाउंसेस एडजस्टेड है तो अब इधर लिख देंगे बाय अलाउंसेस कितने रुपए? दो हजार। इसमें नहीं जाएगा क्योंकि ऑलरेडी इस प्राइस में क्या है हमारा एडजस्टेड है। अगर इस प्राइस में एडजस्टेड नहीं होता तो अलाउंसेस मुझे इधर भी दिखाना पड़ता। एक सवाल आएगा कहीं ना कहीं जिसके अंदर एडजस्टेड नहीं लिखा होगा, सिर्फ अलाउंसेस लिखा होगा, वो एग्जैक्ट मुझे नंबर नहीं पता चल रहा कौन सा है, बाकी आप करेंगे तो मिल जाएगा। Cash receive from debtor, debtor से कैश रिसीव हुआ नाइन्टी थ्री थाउजेंड, तो बाय साइड में आ जाएगा बाय कैश कितने का? नाइन्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है sir. Expense cash paid by head office, rent bank सारी चीजें को पेड किया है, तो सर इसके अंदर तो कोई रोल ही नहीं होता ना, तो सारा पी एंड एल में आ जाता है, तो कोई बात नहीं, मैं यहां तक ये रख लेता हूँ थोड़ा एडजस्टमेंट मार के और बाकी पी एंड एल में डाल देता हूँ। क्या क्या है हमारा? रेंट है, कितने का रेंट है? चौबीस सौ, सैलरी चौबीस हजार और पेटी एक्सपेंस दो हजार, पेटी एक्सपेंस दो हजार। कहता है ये वो खर्चे हैं जो कि हेड ऑफिस ने दिए हैं, तो मैं इसके लिए थोड़ा स्पेस बना लेता हूं।
ठीक है, थोड़ा स्पेस बना लेते हैं, थोड़ा स्पेस बना लेते हैं। चलिए अब क्या कहता है, रेंट कितने का था हमारा? चौबीस सौ। सर रेंट कितने का है? चौबीस सौ, यहां लिख दिया चौबीस सौ। रेंट के बाद क्या था हमारा? सैलरी, यहां आ जाएगा सैलरी। सैलरी कितने का है? चौबीस हजार लिख लीजिए। ये पी एंड एल का पार्ट है। इसके बाद हमारा क्या है sir? Petty cash. Petty cash को हम अलग से कैलकुलेशन में लेके चलेंगे, उसकी चिंता मत करिए। इसके बाद हम आ जाते हैं और कहाँ पे सर, और देखते हैं क्या है। कहता है स्टॉक है हमारे पास, स्टॉक विद ब्रांच यानी क्लोजिंग स्टॉक, तो by closing stock, by closing, closing कितने का है? क्लोजिंग स्टॉक है हमारा सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन। क्लोजिंग के बाद पेटी कैश बैलेंस फिर से दे रखा है क्लोजिंग, ठीक है। हम पेटी कैश पे सब पे स्टार लगा लेते हैं, इसको एक साथ कर लेंगे। यहां तक क्लियर है सारा पॉइंट? सर यहां से क्या निकलेगा? यहां से डेटर निकल जाएगा। क्या बैलेंस, क्या इसका कोई इस्तेमाल होगा? जी नहीं होगा इस्तेमाल। तो फटाफट से टोटलिंग वगैरह करके निकाल लेते हैं। कितने? बाईस हजार, eighty seven thousand, eighty seven thousand, एक लाख नौ हजार, एक लाख नौ हजार, माइनस तिरानवे, माइनस तिरानवे, माइनस तीन हजार, सी डी आ गया तेरह हजार, तेरह हजार सी डी आ गया, ठीक है। अब यहाँ की लोडिंग वगैरह निकालेंगे और यहाँ से कुछ ना कुछ निकल सकता है, शॉर्टेज सरप्लस वगैरह कुछ भी। तो यहाँ पे देखा जाए तो एटी फोर थाउजेंड प्लस एक लाख छः हजार, ये आ गया एक लाख नब्बे हजार प्लस छः हजार, दो हजार, सिक्सटी नाइन, ये आ गया two sixty seven, two sixty seven. यहाँ देखते हैं क्या बनता है, प्लस माइनस सिक्सटी सिक्स और माइनस दो लाख चार हजार।
इधर डिस्काउंट रहेगा इसमें
अच्छा हाँ, डिस्काउंट दिया है, डिस्काउंट हमने
चौबीस सौ।
चौबीस सौ का ना, यहाँ भी चौबीस सौ और यहाँ भी रह गया ना।
नहीं नीचे है।
किसको डिस्काउंट दिया हमने? डिस्काउंट अलाउड तो यहाँ भी आएगा ना डिस्काउंट तो।
हाँ स्टॉक में नहीं आएगा, ठीक कह रहे हो, ठीक है। तो इसका आंसर ना इस साइड ही आ रहा है, तो शॉर्टेज आ रहा है, तो बाय साइड में लिख देता हूँ शॉर्टेज तीन हजार, ठीक है। टोटल मैं चेंज कर देता हूँ, टोटल चेंज कर देता हूँ, छियासठ हजार प्लस दो लाख चार हजार, दो सत्तर। चेक करिए आप, इसको चेक करते जाइएगा। अब लोडिंग की बात करते हैं, इधर लोडिंग निकालेंगे तो सबसे पहले रिटर्न पे लोडिंग आएगा, टू लोडिंग किस पे, रिटर्न पे। सर कितने परसेंट था ये, अगर पचास यहाँ पे है तो थर्टी थ्री होगा, यानी वन बाई थ्री, तो दो हजार लोडिंग रिटर्न पे दो हजार। रिटर्न के बाद देखा जाए तो अलाउंसेस पूरा आ जाएगा हमारा, है ना। कितने आएंगे अलाउंसेस पूरे, दो हजार। शॉर्टेज का ये और बाकी हिस्सा, क्योंकि इसे ट्रीट क्या करना है, एबनॉर्मल लॉस, तो शॉर्टेज एक हजार और फिर क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर सिक्सटी नाइन, बाकी मैं शॉर्टेज को यहां लिख देता हूं दो हजार, ठीक है, एबनॉर्मल लॉस। अब आ जाते हैं हम इस पे क्लोजिंग पे, sixty nine divided by three, तेईस हजार, तो तेईस हजार आएगा। शॉर्टेज के बाद आ जाएगा हमारा किस पे, क्लोजिंग स्टॉक, शॉर्ट में लिख देते हैं क्लोजिंग स्टॉक पे तेईस हजार, थोड़ा एडजस्ट कर लिया। बाय साइड में आएगा लोडिंग, किस किस पे आएगा, ओपनिंग पे तैंतीस हजार, तैंतीस नहीं छियासठ हजार डिवाइडेड बाई थ्री, बाईस हजार। ओपनिंग पे कितना आने वाला है, और गुड सेंट पे दो लाख अड़सठ हजार, और तो कुछ है नहीं। और सेल्स रिटर्न यहां भी आना था ना, सेल्स रिटर्न था क्या हमारा? हाँ
नहीं आपने वो नेट पे ले आना है।
अच्छा, हाँ यहाँ पे तो नेट में ले रखा है, ठीक है, तो नहीं आएगा। अगर नेट में नहीं होता तो ले लेते हैं, ठीक है ना। समझ गए बात ये नेट का मतलब। अब एक छत्तीस, तो बड़ा सिंपल सा सवाल बन गया था ये। और टू क्या आ जाएगा हमारा, जीपी माइनस दो हजार माइनस दो हजार माइनस एक हजार माइनस तेईस हजार, कितना आ रहा है जीपी, एक लाख। हाँ
आपने टोटल
अच्छा ये ज़्यादा मैंने लिख दिया, ये गलत टोटल हो गया। बाईस हजार प्लस अड़सठ हजार, नब्बे हजार, नब्बे हजार, नब्बे हजार, नब्बे हजार, नब्बे हजार में से माइनस करेंगे दो हजार, दो हजार, एक हजार और तेईस हजार, कितना आ रहा? बासठ हजार, बासठ हजार। और ये बाय आ जाएगा, बाय जीपी सिक्सटी टू। अब आ जाते हैं पेटी कैश की बात करते हैं। सर पेटी कैश का क्या बात करेंगे? देखिए पेटी कैश हमारे पास स्टार्टिंग में था, ओपनिंग में हमारे पास पड़ा हुआ था। कितना था सर पेटी कैश स्टार्टिंग में? पाँच सौ। और मुझे एचओ ने भी भेजा, कितना एचओ ने भेजा हमें? दो हजार। बोला ये ले दो हजार। तो मेरे पास टोटल कितने हो गए? पच्चीस सौ। और मैं लास्ट में कह रहा हूं कि मेरे पास सौ बच गए हैं, तो इसका मतलब सर आपने चौबीस सौ रुपए क्या करें, चौबीस सौ आपने खर्च कर दिए। या तो ये आप अकाउंट बना के निकाल सकते हैं या नॉर्मली कर सकते हैं। तो चौबीस सौ जो आपने खर्च किया है वो यहां आएगा पेटी एक्सपेंस। समझ में आई बात आपको? चौबीस सौ रुपए यहां आएगा पेटी एक्सपेंस। क्लियर है?
बैलेंस
किसका? हाँ डेटर उसमें एक बीच में आ गया था ना, ये कर देंगे। वैसे डेटर का तो कोई यूज ही नहीं है, फिर भी बनवाया तो बना लेते हैं। नेट प्रॉफिट निकाल ले, बासठ हजार, बासठ हजार माइनस चौबीस सौ माइनस चौबीस हजार माइनस दो हजार माइनस चौबीस सौ, इकतीस दो सौ। चेक करिए कितने, और क्या छोड़ दिया? चौबीस सौ रुपये क्या छोड़ा? टोटलिंग में छोड़ दिया क्या मैंने? चौबीस सौ, चौबीस हजार, दो हजार, चौबीस सौ और एक और चौबीस सौ है कुछ। क्या था, क्या था, क्या था? डिस्काउंट लिख लिया मैंने, डिस्काउंट रह गया ना, डिस्काउंट भी तो आएगा यहाँ। तो ये आ गया हमारा माइनस चौबीस सौ नेट प्रॉफिट। समझ में आया? वही एक दो पॉइंट छूट गया, कोई दिक्कत ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। आगे सब तो हो ही गया, बस डेटर को ठीक करना है। एक लाख नौ हजार माइनस तिरानवे हजार माइनस चौबीस सौ माइनस तीन हजार, तो दस छः सौ बाय बैलेंस तो ये था हमारा एक सवाल नंबर टेन जो कि काफी टाइम से बच्चे डिमांड भी कर रहे थे, तो उनको समझ में आ गया। सर अलाउंसेस डेटर अकाउंट में क्यों नहीं आया? अलाउंसेस डेटर में भी आता है अगर ऑलरेडी एडजस्ट नहीं होता, क्योंकि बोला हुआ है ऑलरेडी एडजस्ट है तो मतलब यहाँ से तो माइनस कर ही चुके हो एक बार अलाउंसेस इस सेल्स में से, तो दोबारा दिखाओगे तो डबल माइनस हो जाएगा ना। क्योंकि कभी भी accounts के अंदर एक साइड जब कोई रखते हैं और उसके अपोजिट साइड कुछ भी रखते हैं तो इसका मतलब ही होता है कि उसको माइनस किया जा रहा है, समझ रहे हो? तो अगर आपने यहाँ माइनस कर दिया तो अपोजिट नहीं रखना। अगर आप यहाँ 2000 अलाउंसेस को ऐड कर दो, कितना कर दो आप, 87 की जगह पे आप कर दो 89, फिर आप दिखा दो 2000, कोई फर्क नहीं पड़ता, समझे बात आप? सर डेप्रिसिएशन वाला chapter sir, revaluation account sir, हाँ बिल्कुल वो भी होगा। अभी पहले डिपार्टमेंटल, कल आज इसको खत्म करके कल लीज खत्म करेंगे या डिपार्टमेंटल खत्म करेंगे, दोनों में से एक। मैं मोस्ट प्रोबेबली कल लीज करवा दूं। क्लियर है ये? चलिए।